वीवो प्रोकवेट डिसीजन 6 का मैच नमबर 54 में देखने को मिलेगा यू मुंबा वर्से जैपुर पिंग पैंथर्स के बीच 9 नौमबर को रात 8 बजे से जो नेका होगा ये मैच मुंबाई में हमें देखने को मिलेगा लाइब ऑन स्टार्स पोर्ट और होट स्टार और जैसा मैंने आप सबको बोला था कि मैं इस मैच पर प्रिवीव वाली वीडियो लेकर आऊंगा तो ये रहा प्रिवीव वाली वीडियो ये वीडियो होने वाला है बहुत ही जाना दिखते रही है तो फ्रेंट्स पहले हम बात करेंगे कि इन दोनों टीमों को इस मैच को जीतने के लिए क्या करना होगा उसके बार हम नजर डालेंगे जून एके पॉइंट स्टेबल के ऊपर की कौन सी टीम कहा है उसके बार आप लोग का एक क्वेशन है कि सिदार इन दोनों टीमों को इक दूसरे से जीतने के लिए क्या करना होगा तो गाईज अगर जायपुर 55 को जीतना है तो जैसे आप सबको पता है कि लास्ट मैच में हरयाना श्रीलर्स को जायपुर 55 ने हडा दिया और वो मैच ठ्रिलिंग था अच्छा था मैच बड़ उस मैच को इस कवर सेमत खिलाओ नहीं तो मैं अच्छा परफॉमंस नहीं कर पाऊंगा और उंपिन की आपोल्सरीजन SAY कि अगे ₹12 लीमे क्ववर कब्योंब थो उख चार अच्छा परफॉमंस अब किया है आखिर में उत्iera परफॉमंस दे नीए छीक्स्तली nee जैपूर की डिफेंस में संदीप तो नहीं चल पाए सब्टिटूट की तहत आये थे बट अच्छा नहीं खेल पाए और मोहिट चिलर ने चार टेकल पॉइंट्स लिए तो गाइस अगर जैपूर को इस मैच को जीतना है तो फिरसे में को रेडिंग को चलना पड़ेगा बात करें अगर यूमबा को इस मैच में जीतना है तो क्या करना है तो जैसा उनोंका रेडिंग चल रहा है वैसा ही चलने दो बहुत अच्छा खेल रहे हैं जयसा आप सबको पता है कि यूमबा बहुत ज़रा अच्छा खेल रही है और उनकी डिफेंस कमाल की अभी तो जरूर्व मैच को युमा जीतेंगे डिफेंस और एंडिंग को चलना होगा तो जरूर्व मैच को आसानी युमा जीत जाएंगे तो अब हम नजे डाल लेते हैं पॉइंट स्टेबल के उपर यूममा नम्बर टू पड़ है जोन एक हे पॉइंट स्टेबल में यूमुमा ने आठ मैचस के लिए है छे जीते हैं एक हारे और एक मैस टाइड आए टोटल पॉइंट है 34 वहीं पर जैपूर पिंग पैंथर्स लास्ट में हैं साथ मैचस केले हैं दो जीते हैं पांच हारे और टूटल पॉइंट है टूइल मतलब यार यूमबा बहुत ज़्यादा आगया जैपूर फिंग पैंथर्स से और जैपूर को बहुत ज़्यादा अभी मैनत करना होगा क्योंकि यूमबा ने सिर्फ एक ही मैच ज़्यादा खेल टीम है तो अब यार आप लोग का एक क्वेच्चन था कि सिदाद देशाई क्यों लीग खेलने और खेलें गया नहीं आज के मैच में तो मैं बता दू यह लीग बहुत ज़्यादा बड़ा है मतलब 22 मैचस हर टीम खेलने वाली उसके बार आपको लीग मैचस कहलने को मिलें बहुत आरे प्रेस्ट कर रहे हैं विसाल भार्दवा जाब उजर मिघानी तो वैसा इंसाइड यूमबा ने सोचा हुआ कि हम सीड को थोड़ा रेस्ट दे रहे हैं लगतार मैचस मैचस खेल रहे हैं का इंजट हो गए तो बात में हमें थोड़ा मुस्किल पड़ेगा तो और बात करें कि आज के मैच में खेलें गया नहीं तो वह तो मूड पर डिपेंट करता है भाई कि अगर यूमबा के यूमबा वाले सोचे कि हां बहुत ज़्यादा बड़ा रेस्ट हो गया आप चलो खिला देते हैं क्योंकि लास मैच वो खेले थे 27 तारीकों तो अब से 10 दिन हो गया आज से और मैच नौ तारीकों मतला उस दिन तक 12 दिन हो जाएंगे तो 12 दिन बहुत ज़्यादा हो जाता है और रेस्ट भी बहुत ज़्यादा हो गया तो साइड वो खेले बट अगर यूमबा के टीम सोचे कि नहीं भाई और थोड़ा डेस्डे दे रहे हैं व कर सकता हूं क्योंकि तीन दिन पहले कोई स्टार्टिंग समिन कंफर्म नहीं करता है तो गाइस अगर आपको जानना है तो जिस दिन मैच है ना नौ तारीक को आप मुझे इंस्टागराम पर पूछना इंस्टागराम की लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा आप मुझे फॉलो करना है और उसके बार आप मुझे मैसेज करके पूछ लेना कि सिद्दाद इसाई खेलें गया नहीं मैं आपको बता दूंगा तो गाइस अब आखरी बात की कौन सी टीम इस मैच को जीतेगी तो मैंने एक पूल क्रिएट किया था अच कॉम्मूटी है था तो सबसे जारा जो वोट मिले है वो यूमबा को मिले है 68% 29% मिले है जैपूर फिंग पैंदर्स को और 2% टाई चाहते है वो लोग और जो टाई चाहते हैं वो मेरे जैसे है क्योंकि मुझे इंट्रस्टिंग मैच ज्यादा पसंद है भाई तो दो ही परसेंट टाई चाहते हैं और मैच वार में तो यहां पर यूमबा जादा आगे है मतलब फैंस यूमबा को ज्यादा सपोर्ट कर रहे हैं और मैंने ऐसा सोचा था क्योंकि अभी यहां पर मैं दो दिन गंटे-4 गंटे रहने देता चार-5,000 लोग बोट करते फिर भी यहां पर मुझे लग लास्ट मैच जीत करा रही है ऐसा हो सकता है कि इस मैच को जैपूर पिंग पैंथर जी जाए और अगरा सिधार्थ खेलेंगे मतलब उस मैच में तो मुझे लगता है तब तो ज्यादा पलरा भारी मुंबा कहीं होगा बट अगर सिधार्थ नहीं खेलते हैं तो यहां पर मै दिवाली कहना था तो हैपी दिवाली टू अल आफ यू एंड और फैमिली और है यार फैर क्रेकर्स थोड़ा कम फोड़ो तो बस एट यह वीडियो आपको यह वीडियो अच्छी लगे होगी तो नीचे कॉमेंट्स में लिकर बताइए कैसे लगी आपको यह वीडियो अच